हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल लॉ स्टडी 2020 में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा राष्ट्रीय सुरक्षा कानून रासुका NSA क्या होता है और इसे कब लगाया जाता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिएगा। कोई प्रश्न हो तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल आइकन ऑन करके रखिए ताकि जब भी मैं नया वीडियो अपडेट करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बात करते हैं आज के टॉपिक के बारे में। दोस्तों, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून रासुका क्या होता है, जिसको हम इंग्लिश में बोल सकते हैं नेशनल सिक्योरिटी एक्ट। दोस्तों, अगर केंद्र या राज्य सरकार को लगता है कि कोई व्यक्ति कानून व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने में उसके सामने बाधा उत्पन्न कर रहा है या आवश्यक सेवा की आपूर्ति में बाधक बन रहा है, तो संबंधित सरकार द्वारा उस व्यक्ति को गिरफ्तार कराया जा सकता है। राष्ट्रीय सुरक्षा कानून 23 सितंबर 1980 को इंदिरा गांधी की सरकार के दौरान अस्तित्व में आया था। रासुका में संदिग्ध व्यक्ति को बिना किसी आरोप के 12 महीने तक जेल में रखा जा सकता है। इसके कुछ प्रावधान भी हैं। NSA, provisions of NSA, इसमें पहला है दोस्तों, यह अधिनियम केंद्र सरकार और राज्य सरकारों को किसी व्यक्ति को भारत की सुरक्षा को नुकसान पहुंचाने, विदेश के साथ भारत के संबंधों को चोट पहुंचाने, सार्वजनिक व्यवस्था के रख रखाव या आपूर्ति को बाधित करने, ड्यूटी पर तैनात किसी पुलिसकर्मी पर हमला करने के जुर्म में गिरफ्तार करने की ताकत देता है। इसमें दोस्तों, जो भी व्यक्ति ड्यूटी पर रहते हैं उनको परेशान करना या फिर उन पर हमला करना शामिल है। दूसरा है दोस्तों, NSA के तहत संबंधित अधिकारी को यह पावर है कि वह संदिग्ध व्यक्ति को बिना कारण बताए पाँच दिनों पर कैद में रख सकता है, जबकि विशेष परिस्थितियों में यह अवधि दस दिन तक हो सकती है। इसके बाद उसे राज्य सरकार की अनुमति जरूरी है। तीसरा है दोस्तों, NSA के तहत गिरफ्तार व्यक्ति द्वारा सरकार गठित किसी सलाहकार बोर्ड के समक्ष अपील कर सकता है, लेकिन उसे मुकदमे के दौरान वकील की सहायता प्राप्त करने का हक नहीं है। चौथा है दोस्तों, यह कानून सरकार को किसी विदेशी को उसकी गतिविधियों को नियंत्रित करने के लिए गिरफ्तार करने या आदेश या देश के बाहर निकालने की शक्ति भी देता है। दोस्तों, इसकी कारावास की अवधि भी है। इसमें राष्ट्रीय सुरक्षा कानून NSA में यह प्रावधान है कि सरकार किसी संदिग्ध व्यक्ति को बिना किसी आरोप के 12 महीने तक जेल में रख सकती है, लेकिन सरकार द्वारा नए सबूत मिलने पर इस अवधि को बढ़ाया जा सकता है। अगर कोई अधिकारी किसी संदिग्ध को गिरफ्तार करता है तो उसे राज्य सरकार को इस गिरफ्तारी का कारण बताना पड़ता है। जब तक राज्य सरकार इस गिरफ्तारी का अनुमोदन नहीं कर देती है, तब तक गिरफ्तारी की अधिकतम अवधि 12 दिन से ज़्यादा नहीं हो सकती। ध्यान रहे कि गिरफ्तारी के आदेश जिला मजिस्ट्रेट या पुलिस आयुक्त अपने संबंधित क्षेत्राधिकार के तहत जारी कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, आज हम लोगों ने जाना राष्ट्रीय सुरक्षा कानून जिसको रासुका कहते हैं वो क्या होता है, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और जो हमारे नए दोस्त इस वीडियो को देख रहे हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर आपका कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। धन्यवाद।